हम लोग अच्छे रहते हैं, सब लोग एक दूसरे की टांग खींचने में लगे रहते हैं। किसके घर में क्या चल रहा है ये ज़्यादा देखना होता है, अपने घर में क्या चल रहा है वो नहीं देखेंगे। खुद के कपड़े फटे हुए हैं वहाँ देखें, दूसरों का देखेंगे। तो लोगों के नज़रिया ऐसा होता है। और
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री श्याम। तो यहाँ पर बिल्ली आई थी, भूखी थी, मैंने चलो सब लोग तो अपने अपने घर से भगा देते हैं, कम से कम हम ही खिला दें। ये भी बेजुबान हैं, म्याऊं म्याऊं बस करती हैं, इनकी भाषा थोड़ी ना कोई समझे समझेगा, इसलिए हमने बोला चलो बिस्किट खा लो हमारे इधर। शाम का चार बज रहा है, अभी भोजन नसीब हुआ है हमको, आलू टमाटर की सब्ज़ी और दो रोटी। बहुत बड़ी बात है कि हम खाना खा रहे हैं।
तो यहाँ पर बैठी हूँ, देखो बिल्कुल छुप के, आधे पलंग के नीचे तो खाना रखा हुआ है, बिल्ली बिल्ली की तरह मैं खा रही हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं vlogger suhana shukla और आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। अब देखते हैं लाइट कब तक जलती है। मेरा बोलना तो नहीं चाहिए पर व्लॉगिंग करने का मन नहीं था, बिल्कुल भी नहीं। दो तीन दिन से अजीब सा लग रहा है, कर तो रही हूँ शूट पर बहुत अजीब ही लग रहा है। तो आप लोगों को एक बात बता दूँ, चार बजे मैंने आज खाना खाया। सुबह चार बजे मेरी तबीयत बिगड़ गई थी एकदम से, अचानक से। सारी रात सर में दर्द था, होते होते चार बजे इतना ज़्यादा हो गया कि मुझसे सहन ही नहीं हो रहा था। मैं रोने लगी बैठ कर के। श्रेया उठी, बोली मम्मी क्या हो गया? देखो ये बंद हो गई। मैं फिर मैंने बोला कि बहुत ज़ोर सर दर्द हो रहा है, बहुत ज़ोर का। तो चलो इसको चार्ज में लगाते हैं, लाइटिंग से थोड़ी अच्छी बन रही थी वीडियो।
अब ठीक है। तो मेरे सर में दर्द इतना भयानक वाला हुआ कि मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था और मैं रोने लगी थी बैठ करके। श्रेया घबरा गई थी। तो लाइट ऑन की मैंने, बंद कर दी लाइट, क्योंकि लाइट भी चुभ रही थी मेरे को, बहुत ज़ोर का सर दर्द था, बर्दाश्त यानी नहीं कर पा रही थी। इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था कि मुझे वॉमिटिंग होने लगी थी।
इतना ज़्यादा दर्द था और मुझे बहुत डर लग रहा था। मैंने बस श्रेया से बोला कि श्रेया भगवान जी का नाम लो कि कुछ होए ना मुझे, तो श्रेया और डर गई थी। मैंने, मैं श्रेया को डराना नहीं चाहती थी, पर मैंने बोला कि तुम भगवान जी का नाम लो कि मम्मी को कुछ ना हो, क्योंकि अभी बहुत कुछ करना है श्रेया। मैं बस, मैं भी भगवान जी से बोल रही थी कि भगवान जी कुछ ना हो, मेरे को अपने बच्चे के लिए बहुत कुछ करना है, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे अलावा उसका कोई नहीं है। और कड़वा सच है, मेरे साथ हुआ है, इसलिए मैं बिल्कुल खुल के बोलती हूँ कि कभी किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए, तुम्हारे अपने ही तुम्हारे पीठ पीछे वार करेंगे। शुरुआत अपनों से ही होती है। कभी-कभी आप लोगों को पता है कि कभी-कभी मैं कुछ नहीं बोल पाती हूँ, चुप रहती हूँ और कहती हूँ कि वक्त आने पर बताऊँगी। बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जो मैं कभी-कभी मन करता कि ना कहूँ, कभी-कभी मन करता कि कह दूँ। मैं एक अनोखी नहीं हूँ, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है। कई लोग छुपा लेते हैं, कई लोगों का उजागर हो जाता है। मेरे साथ भी ऐसे है। मुझे ये वाली लाइफ ना बहुत बहुत ज़्यादा गंदी लगती है, ये लाइफ मुझे अच्छी नहीं लगती है, पर क्या करूँ, मुझे ऐसी ही लाइफ जीनी है। वो थे तो अच्छा लगता था, सब कुछ ठीक था, रंगों से भरी दुनिया थी, आसपास के लोग, सब कुछ अच्छा था, पर उनके जाने के बाद कुछ भी नहीं है। और ये मेरे साथ ही नहीं, सबके साथ होता है। कहीं-कहीं लोग अच्छे होते हैं जो कि अपनी बहू के साथ अच्छा बर्ताव करते हैं, उनकी फैमिली वाले भी समझते हैं इस दुख को। कहीं-कहीं छोड़ देते हैं ऐसे लवारिसों की तरह, जाओ। वो किस कारण से सोचते हैं, क्यों करते हैं ऐसा, क्या सोचते हैं, ये वही जाने। हमको तो सब पता होता है क्या कारण है क्या नहीं है, और आप लोगों को ही पता है। बट कहीं-कहीं मैं देखती हूँ यार, सच्ची में बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखा है जिनकी लाइफ मेरे जैसी है। कई लोगों के ससुराल बहुत अच्छे हैं, कई लोगों का मायका भी बहुत अच्छा है। मैं कभी-कभी ना, सारा दिन मेरा इस घर में निकल जाता है ऐसे ही अकेले अकेले। तकलीफ़ हो तो तुम्हारी है, कोई फ़िक्र करने वाला नहीं, कोई कुछ पूछने वाला नहीं, तुम्हारे घर में क्या है क्या नहीं है, कैसे जी रही हो, कोई कुछ नहीं। इंसान बहुत मतलबी होता है, बहुत मतलबी होता है। बिना मतलब के तुम्हारे पास एक कॉल नहीं आएगा किसी का, मतलब छुपा होगा तभी कॉल आएगा। मैंने इतना तो जान लिया है बोलते हैं ना एक बात कि अकेले आए हो अकेले जाओगे, तो ये मेरे साथ अभी से स्टार्ट हो गया है, इनके जाने के बाद ही मैं अकेली हूँ। एक गिफ्ट के तौर पे शुक्ला जी की तरफ से एक बिटिया मिली हुई है, तो उसके सहारे हूँ मैं। और एक बोलते हैं ना कि मन बहल जाएगा, सारी ज़िंदगी उसी के उसमें कट जाएगी, क्या करना क्या नहीं करना है। तो एक गुड़िया, बच्चों को गुड़िया थमा दी जाती है ना एक, तो वही मुझे गुड़िया थमा दी गई है कि इस गुड़िया के साथ रहो। तो वो गुड़िया है श्रेया, जिसके साथ मैं रह रही हूँ। बहुत सारे मन में ख्याल आते हैं, बहुत सारी बातें आती हैं। ब्लॉग क्या है, ब्लॉग जो मेरे चलते हैं, जो जहाँ जा रही हूँ आप लोगों को साथ लेके जा रही हूँ, आप लोगों को जो मेरे कुछ मुझे सपोर्ट करते हैं वो लोग हैं, कई लोग जो हैं चोरी छुपे देखते हैं वो लोग हैं, कई लोग वो हैं जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, बस मेरी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरा वीडियो देखते हैं कि ये कर क्या रही है अभी। तो तीन चार तरह के लोग हैं जो मुझे वॉच करते हैं डेली। और कभी तड़कता भड़कता मैंने टाइटल डाला और टाइटल के अंदर भी वही सब कुछ रहता है, तो वो इसलिए जानकारी लेने के लिए लोग वीडियोस देखते हैं। देखें कुछ नहीं है तो मैं ना थोड़ा सा अंदर से डिमोटिवेट सी हूँ कि कैसे चलेगा। मेरी इस महीने पेमेंट आई है, YouTube payment. इतना इंतज़ार करने के बाद चंद कुछ रुपए मिले हैं। मिली है पेमेंट। यह है कि मेरे एक एक दिन की मेहनत है, वो पैसा मेरे लिए बहुत मूल्यवान है, बहुत ज़्यादा मूल्यवान है। मेरी मेहनत है, आप लोगों का सपोर्ट है। आप चाहे इसमें मेरे दुश्मन हो, चोरी छिपे देखने वाले हों, जो भी हो, सबका दिल से धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने वॉच किया, चाहे अपने मतलब के लिए वॉच किया है, पर किया तो उससे मेरी सैलरी बनी जो पाँच महीने में आई है। जून में सैलरी आई थी मेरी, जून से अब यानी नवंबर दिसंबर चल रहा है, दो तारीख है आज, तो नवंबर में आई थी। नवंबर मीन्स अभी दिसंबर ही समझ लो, क्योंकि नवंबर के लास्ट लास्ट आई थी। तो पाँच महीने की, यानी कि वही समझ लो, पाँच महीने की मेहनत, इंतज़ार अब जाके मिला। फिर से हमको वही इंतज़ार करना होगा, क्योंकि यहाँ पर व्यूज़ डाउन अप होता रहता है और हर एक वीडियो पर उम्मीद रहती है कि व्यूज़ आए, सब कुछ हो। ठीक है, जैसा है चल रहा है, कम से कम हम जैसा लोगों ने सोचा था उस तरीके से तो नहीं है हम कि हम किसी भी चीज़ के लिए तरसें। भगवान की कृपा से जो भी हमने अच्छे कर्म किए होंगे थोड़े बहुत, तो उनके अकॉर्डिंग हम थोड़ा ठीक हैं, हमारी परिस्थिति ठीक है और भगवान खुश हैं हम।
तंगी नहीं है एक प्रकार से कि हमको किसी चीज़ की तंगी हो। हमारा चल रहा है, सब भगवान का आशीर्वाद है और शायद मैंने कुछ अच्छे कर्म किए होंगे, उसका आशीर्वाद है। बताना तो नहीं चाहिए, पर जब सब कुछ मेरा दुख सुख सब मैं शेयर करती हूँ तो अपने मन की बात भी शेयर करने का मैं, मेरा मन किया कि मैं करूँ। कहने को बहुत सारी बातें कह सकती हूँ, छोटी छोटी सी बातें। मैं इतनी सी कोई भी टेंशन है ना तो उसको मैं अंदर ही अंदर सोचती रहती हूँ, घुटती रहती हूँ उसको लेकर के। सुबह मेरी इतनी तेज़ तबीयत ख़राब होना, उसके बाद मैंने हिम्मत करके उठी मैं, श्रेया के लिए टिफ़िन वगैरह बनाया। वो स्कूल नहीं जा रही थी, पर मैंने बोला नहीं, अभी दो चार दिन बाद उसके एग्ज़ाम स्टार्ट है, एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो मैंने बोला नहीं, मैंने हिम्मत करके उसका सारा कुछ काम किया और बस मैं ठीक हो गई। सर दर्द जो पूरा इतना तेज़ वाला था कम हुआ मेरा, और मैंने खाना नहीं खाया, भूख नहीं लगी तो मैं क्या करूँ, मेरे को भूख ही नहीं लगी। चार बजे खाना खाया आज दोपहर में, उसको तो मैंने बना के रख दिया, मैंने नहीं खाया, भूख ही नहीं लगी। पर मैं ज़बरदस्ती, भूख भी नहीं लग रही थी तब भी ज़बरदस्ती नहीं खाना होगा। मैं आप लोगों को शेयर कर दूँगी वो क्लिप। कोने में बैठ के खा रही थी, दो रोटी ली थी, दोनों खा ली मैंने रोटी। कुछ समय ऐसा चलता है ना कि कभी-कभी मैं अच्छी रहती हूँ, कभी-कभी अंदर ही अंदर मैं घुटती रहती हूँ कोई भी बात को लेकर के, तो मेरी भूख प्यास सब मिट जाती है। लोगों की निगाहें हमारे आस-पास, हमारे दूर दूर तक कोई भी व्यक्ति, हमको ऐसा लगता है बहुत कम लोग अच्छे रहते हैं, सब लोग एक दूसरे की टांग खींचने में लगे रहते हैं। किसके घर में क्या चल रहा है ये ज़्यादा देखना होता है, अपने घर में क्या चल रहा है वो नहीं देखेंगे। खुद के कपड़े फटे हुए हैं वहाँ देखें, दूसरों का देखेंगे, तो लोगों के नज़रिया ऐसा होता है। और इसी गंदी सोच में मुझे गुस्सा आता है। सबकी लाइफ से मेरी लाइफ अलग है और मैं खुश हूँ, ठीक हूँ। जैसा जो भगवान दिया है, जो दिया था वो छीन लिया, और जो अब है उसी में खुश हूँ। जितना दिए हो भगवान, ठीक है, हमारी किस्मत में शायद ऐसे ही तुमने हमारी किस्मत लिखी थी, तो ठीक है। किसी के साथ भगवान ऐसा ना हो, क्योंकि ये जो लाइफ है बहुत गंदी वाली लाइफ है। जी रहे हैं घुट घुट के, रोज़ आंखों में आंसू आ जाते हैं, रोज़ रोज़ रोना तो बता नहीं सकते हैं, रोज़ रोज़ अपने मन की दिल की बातें नहीं बताती हूँ मैं कि चलो जान दो, नॉर्मल ब्लॉग चलने दो, चलने दो। तो कभी कभी बहुत अंदर से गुस्सा आता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है खुद पर, खुद की किस्मत पर, नसीब पर। श्रेया गई हुई है कोचिंग, आएगी। मैंने बोला जब तक मैं वीडियो बना लूँ, मैं ब्लॉग एडिट कर देती, पर मैं अब सोची कि आप लोगों से बातें कर लूँ आठ दस मिनट। आप लोग भी मेरी बात को समझोगे, जो मुझे सपोर्ट करते हैं वो, जो चोरी छुपे देखते हैं वो, और जो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद करते हैं वो। समझो कुछ तो समझो।
सुन लो, टाइम पास कर लो, बस यही है। मेरा क्या है, मेरा तो काम है, मैं करूँगी। आप, मैं मन की बातें सुनाऊँ या फिर रो रो कर दहाड़े मारूँ और अपना दुख व्यतीत करूँ आप लोगों के सामने, जो भी है आपका एंटरटेनमेंट हो रहा है। आप मेरे दुख से दुख हो रहा दुखी हो रहे हो या दुख से खुश हो रहे हो, मुझे ये सब नहीं पता, ऊपर वाला सब देखता है। तो चलो ठीक है, वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। मिलते हैं, राम राम, राधे राधे सभी को।